मुवी के स्टार्ट होते ही हमें एक कार ड्राइवर दिखाया जाता है इसकी गाड़ी से एक हीरन टकरा गई थी उस वक्त उस हीरन को देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे वो मर गई हो लेकिन थोड़ी ही दिर बाद वो हीरन अजीब और गरीब तरीके से मुवमेंट करके उठ जाती है और उसकी आइस नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं लग रही थी इसके बाद हम एक आत्मे को देखते हैं जो एक बहुत बड़े फार्म का मैनेजर होता है उसका नाम सीकवू था कुछ हरसा पहले ही उसकी डिवोस हो चुकी थी जिसकी वजह से वो अपनी चोटी बेटी का ठीक से खयाल भी नहीं रख पाता था नेक्स डे उसकी बेटी का बड़े होता है अपने बड़े पर उसकी बेटी जित करती है कि वो उसे उसकी मदर से मिलवाने बोजान लेकर जाए और वो अपनी बेटी की बात पर एगरी भी हो जाता है और दोनों बाप बेटी एक ट् क्रेंल का डोर ओपन होता है एक लड़की वहां पर आती है जिसके पाऊंव पर किसी काल निशान था और देखते ही देखते मौकष्ची मौवर्गी इक जॉंबी में चेंज हो जाती है और जॉंबी ये infection फैला था चोड़कर किसी दूसरे box में चले जाते हैं और अब वो जिस box में जाते हैं वहाँ पर ये zombie infection अभी तक नहीं आया था train की news broadcast में बताया जाता है कि ये zombie infection ना सिर्फ उस train में बलकि पूरी country में फैल चुका है और maximum लोग इसकी लपेट में आ चुके हैं और जब ये train किसी दूसरे station पर जाकर रुखती है तो सारे passengers सिटी की तरफ भागते हैं लेकिन बाहि निकल कर वो अपने इुद गिर्द देखते हैं कि यहाँ तो पहले ही वो zombie infection बुरी तरह फैला हुआ है जिसकी वज़े से वो वापिस train की तरफ भागते हैं train में बैठने की भगदर में लोग अलग-अलग डबों में बैठ जाते हैं तब train का conductor इस train को पोजान की तरफ ले जाने का सोचता है क्यूंकि उसे report मिली थी कि चन बचे कुछे शेहरों में वो जान भी एक शेहर है जहां अभी तक ये infection एंटर नहीं हो सका सीकवू, सैंगुआ और यंग गुग train में रास्ते डूनते हुए बाकी passenger से भी मिलते हैं और ये 6 के 6 लोग मिलकर train के अगले वाले डबे में जाने की कोशिश करते हैं उनकी एक कोशिश में उन्हें बहुत सारे जॉंबी से बचकर निकलना पड़ता है अगले वाले डबे में और भी बहुत सारे लोग थे जो वहाँ पर safe बैठे थे और जब ये 6 लोग बड़ी मुश्किल से किसी तरह उस डबे तक पहुँची जाते हैं तो selfish COO यंग सुप उन्हें अंदर आने नहीं देता उसका मानना था कि ये 6 लोग भी उस infection का शिकार हो चुके हैं जिसकी गर्द से वो लोगों को भड़काता है और सब passengers उसकी बातों में आकर उन लोगों को अंदर आने नहीं देते इस fight के दुरान सेंगवा और इंगिल खुद को उन जॉंबिस के आगे sacrifice कर देते हैं ताके इस दुरान उन चारों को ये मौका मिल सकी कि वो दर्वाजा खोल कर safe box में चले जाएं अंदर आ जाने के बाद COO उन चारों लोगों को चेंबर में isolate करता है ताके अगर ये infection का शिकार हो चुके हों तो बाकी लोग इस infection से बच सकें दूसरी तरफ उन पैसिंजर्स में एक लड़की जोके काफी upset थी क्योंकि उसकी sister इंगिल अब एक zombie बन चुकी थी और तब वो जान बूच कर उस दर्वाजे को खोल देती है जहां पर infected लोग थे और बस ऐसा होते ही वहां तबाही मिच जाती है वो सारे zombies उस डबे में घुस जाते हैं और बचे हुए काफी लोगों को मार डालते हैं और बचते सिरफ वो ही लोग हैं जिने चेंबर में आइसोलेट किया गया था और वो थे सीकवू, सुआन और सियोंग इनके इलावा COO और एक train attendant खुद को बाथरूम में बन करके अपनी जान बचा लेते हैं पिर हम देखते हैं कि इस train का रास्ता ब्लॉक हो चुका था जिसकी वज़ा ये थी कि उस station की पट्रियां बन थी और जैसे ही वो train अपने stop पे रुकती है पचे हुए passengers किसी दूसरी train की तलाश में निकल पड़ते हैं और इसी तलाश में वो सब एक दूसरे से बिछड जाते हैं वो COO एक बार फिर से खुदगर्जी का मुझाहिरा करता है वो अपनी जान train attendant को उन जॉम्बिस की तरफ धका देकर बचाता है जिससे वो attendant की भी मौत हो जाती है और वो selfish यॉनसुक बच जाता है अब यहां पर यॉनसुक वैसे तो बच गया था लेकिन उसे एक जॉम्बी ने काट लिया था और definitely वो खुद भी अब एक जॉम्बी बन चुका था और वो बचे हुए उन लोगों पर अटैक करने कर देता है सीक वो जॉम्बी यॉनसुक से लड़ता है लेकिन इस फाइट में यॉनसुक उसे काट लेता है सीक वो यहां पर समझ जाता है कि अब क्यूंकि उस जॉम्बी ने उसे काट लिया है तो अनकरेब वो भी जॉम्बी में बदलने वाला है ये सोच कर वो अपनी बेटी और स्योंग को इंजन वाले रूम में बन करता है और जाने से पहले वो अपनी बेटी से अपनी लाइफ के लास्ट वर्ड कहता है अब जाहिर है सीक वो ने जॉम्बी बन जाना था तो जैसे ही वो फुल जॉम्बी बनता है वो ट्रेन से कूट जाता है और यहाँ पर सीक वो काफी इमोशनल हो जाता है और वो मरते हुए भी उन मॉमेंट्स को याद करता है जब उसकी बेटी बिल्कुल छोटी सी थी और उसने उसे अपने हातों में उठाया था और अब ट्रेन फाइनली वोजान पहुँच जाती है और तब दो लोग स्वान और स्योंग वहाँ पर उतरते हैं और यह दोनों ही थे जो उस ट्रेन में सर्वाइव कर गए थे वो आगे की तरफ जाते हैं जिसकी दूसरी तरफ कुछ सॉलजर्स थे और यह सॉलजर्स बॉर्डर को जॉम्बी से डिफेंड कर रहे थे और उन दोनों को देकर वो समझते हैं कि शायद यह दोनों भी जॉम्बी हैं और बस वो उन दोनों को शूट करने ही वाले होते हैं कि तब ही उन्हें स्वान के सॉंग की आवाज आती है यहीं पर मूवी end हो जाती है